हेलो Student, एक बार फिर से स्वागत करते हैं स्टडी नॉलेज के चैनल में। आज का वीडियो है physics और केमिस्ट्री में जो विद्यार्थी वीक हैं, कमजोर हैं, वो भी 70% तक ला सकते हैं। जी हाँ, बहुत सही सुना आपने। physics और केमिस्ट्री में जो Student वीक हैं, कमजोर हैं, वो भी 70% तक ला सकते हैं। अब ये कैसे पॉसिबल होता है या कैसे पॉसिबल हो जाएगा या हो सकता है, इसको मैं दिखाने वाला हूं आपको, आपको खुद बताने वाला हूं कि आपके अंदर क्या है, आप कैसे कर सकते हैं। तो बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। मैं ये कहने वाला नहीं हूं कि आप मेरे साथ चैनल को subscribe कीजिए, यदि वीडियो पसंद आएगा तभी कीजिएगा, नहीं पसंद आएगा तो कोई बात नहीं, लेकिन इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको पता चल, चल सके कि इसमें मैंने ऐसा क्या बताया है कि physics और केमिस्ट्री वाले वीक होने के साथ साथ 70% तक ला सक रहे हैं। चलिए दिखा, अगर देखा जाए तो सबसे पहला पेपर है हिंदी। इसमें दो पेपर होगा, फर्स्ट और सेकंड। फर्स्ट में करीब 50 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा, सेकंड में भी 50 नंबर का क्वेश्चन पूछा जाएगा। अब देखिए एक चीज ध्यान से समझिएगा, यदि आपका physics और केमिस्ट्री कमजोर है तो आपको क्या करना पड़ेगा, हिंदी, इंग्लिश, मैथ या बायो, इसमें आपको नंबर उठाना पड़ेगा। क्लियरली बता रहा हूं आपको, उठाना ही पड़ेगा, नहीं तो आप नहीं निकाल पाएंगे। अब वो कैसे निकाल सकते हैं, नंबर उठा सकते हैं, वही मैं बताने वाला हूं। तो 50 में से अगर देखा जाए तो हिंदी कोई टफ सब्जेक्ट नहीं है। यदि आप अपने राइटिंग को सुधारते हैं और साफ सुथरा लिखते हैं तो आपको 50 में से करीब 30 से 35 नंबर कोई नहीं रोक सकता, आप निकाल सकते हैं। अगर आप मेहनत करेंगे तो 30 से 35 तक कोई नहीं रोक सकता, 40 तक जा सकते हैं। लेकिन मैंने टारगेट दिया है 30 से 35 तक। अब 40 तक मैक्सिमम जितना निकालेंगे आपके लिए बेटर पड़ेगा। और सेम वही प्रोसेस है इसमें, 30 से 35 तक तो मैं ये मिनिमम की बता रहा हूं, लेकिन आप अगर पढ़ने में बहुत अच्छे हैं तो आप करीब 40-45 तक निकाल सकते हैं, क्योंकि हिंदी कोई टफ सब्जेक्ट नहीं है। तो अगर इसकी एवरेज हम ले लेते हैं तो करीब मान सकते हैं 70 नंबर आप ला सकते हैं। हिंदी में करीब 70 नंबर तक आप ला सकते हैं, क्योंकि ये कोई टफ सब्जेक्ट नहीं है। बस इसमें एक छोटी सी काम करनी है, एकदम साफ साफ लिखना है और एकदम सुंदर राइटिंग में लिखना है और जल्द समय में। ये नहीं कि समय 3 घंटे में मैं 4 घंटे में लिख रहा हूँ, ऐसा नहीं करना चाहिए। आपको जल्द से जल्द लिखना है, वो भी साफ राइटिंग में। अभी से प्रैक्टिस आप बना सकते हैं। अगर 70 नंबर लाते हैं तो इसके आपके टोटल 40% मिल जाएंगे। तो 40% तो आपको कहां से मिल गया, हिंदी सब्जेक्ट से। चलिए अब सेकंड बात करते हैं इंग्लिश की।
तो इंग्लिश में क्या होता है? अगर बात करें इंग्लिश में तो इंग्लिश में भी फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर होता है। इसमें भी 50 नंबर के क्वेश्चन और 50 नंबर के क्वेश्चन होते हैं। अगर इंग्लिश की बात करें तो इसमें भी वही काम करना है जो आपने हिंदी में किया है। मतलब 30 से 35 नंबर इसमें भी लाना पड़ेगा। एक बात बता दें आपको, हिंदी और इंग्लिश एकदम सेम सब्जेक्ट है, बस थोड़ा सा अंतर है कि उसको हिंदी में लिखना है, इसको इंग्लिश में लिखना है। कैसे पता चला कि एकदम सेम सब्जेक्ट है? चलिए इसको बताते हैं। देखिए हिंदी में क्या होता है, ससंदर्भ व्याख्या लिखना पड़ता है, ससंदर्भ व्याख्या ये लिखना पड़ता है। और इंग्लिश में क्या लिखना पड़ता है, एक पैरा, पैराग्राफ दे देगा और उसका क्वेश्चन का आंसर पूछता है। मतलब सेम है, कोई अधिक कठिन नहीं है इसमें। अगर इस तरह से सबको मिलाया जाए तो सभी एकदम सेम सेम मिलेंगे। तो कह सकते हैं आप 30 से 35 तक ला सकते हैं, कोई कठिनाई नहीं होगी। यदि आपका केमिस्ट्री और physics कमजोर है तो आपको लाना ही पड़ेगा। तो इसमें भी अगर देखा जाए तो 40 परसेंटेज तक आराम से उठा सकते हैं, किसी भी प्रकार की आपको दिक्कत नहीं पड़ेगी। तो इन दोनों सब्जेक्ट से आप कितने ला सकते हैं, 40 40 अगर मिला दिया जाए तो 14 14 मिला के 28 परसेंट केवल आपके दो सब्जेक्ट से उठ गए हैं। यहाँ पे आप मैक्सिमम बढ़ाएँगे तो आपके लिए बेटर होगा। मैं यहाँ पे मिनिमम की बात कर रहा हूँ, मैक्सिमम जितना बढ़ाएँगे ये आपके ऊपर निर्भर करेगा कि आप क्या कर रहे हैं। आप अपने कॉलेज से भी टॉप कर सकते हैं, या हो सकता है आप पढ़ने में ब्रिलियंट हैं या बहुत अच्छे हैं तो आप अपने डिस्ट्रिक्ट में भी टॉप कर सकते हैं। तो हमने दो सब्जेक्ट को तो यहाँ पे टारगेट बता दिया कि 28 तक, तक या 30 परसेंट तक आपको लाना ही पड़ेगा, क्योंकि आपका physics और केमिस्ट्री कमजोर है। अब बात करते हैं तीसरे सब्जेक्ट की। तो तीसरा सब्जेक्ट लेते हैं यहाँ पे मैथ। ध्यान दें, मैथ या बायो दोनों ले सकते हैं, लेकिन बायो वालों के लिए मैं लास्ट में बताऊँगा, वीडियो के अंत में बताऊँगा, वो वीडियो को अंत तक देखेंगे, और मैथ वालों को अभी बता रहा हूँ। और एक बात और, ये सभी बोर्ड के लिए मैं बता रहा हूँ, केवल UP Board के लिए मैं नहीं बताने वाला हूँ, यहाँ पे हर एक बोर्ड को बताने वाला हूँ। राजस्थान बोर्ड हो, चाहे एमपी बोर्ड हो, चाहे अपना गुजरात बोर्ड हो, चाहे UP Board हो, चाहे कोई भी बोर्ड हो, मैं हर एक बोर्ड के लिए बता रहा हूँ। अब मैथ में बात करें तो मैथ में भी फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर होता है। इसमें 50 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फर्स्ट और सेकंड में अलग-अलग। अब देखिए, हमने मैथ के इतने सारे वीडियोस बना दिए हैं कि अगर आप पूरे वीडियोस को देख लेते हैं तो उम्मीद करते हैं कि मैथ में टोटल अगर देखा जाए तो 70 नंबर या 80 नंबर तक कोई नहीं काट सकता है। लेकिन अगर आप पढ़ने में थोड़ा सा कमजोर हैं, मान लेते हैं कुछ लोग निकल जाते हैं कमजोर हैं, तो आपको पहले बता दें, मैथ से पढ़ने वाले Student अगर मैथ में कमजोर निकल जाए तो उनको मैथ नहीं पढ़ाना चाहिए, बायो ले लेना चाहिए।
तो इस चीज को आप पहले नोट कर लीजिए कि मैथ से पढ़ रहे हैं तो आपको मैथ आनी चाहिए। अब देखिए मैथ फर्स्ट कितने सरल होते हैं, आपको पहले बता चुके हैं हम। मैथ इतने सरल होते हैं कि आप चाहेंगे तो इसमें 40 से 45 नंबर तक कहीं नहीं गया आप निकाल सकते हैं, क्योंकि सबसे प्लस पॉइंट इसमें बनेगी आपकी मैट्रिक्स और डिटर्मिनेंट, मीन्स आव्यूह और सारणिक सबसे सरल यही पड़ेगा। उसके साथ साथ आपके रैखिक समीका है, त्रिकोणमिति फलन है, इन सभी को मिलाकर अगर देखा जाए तैयारी करेंगे तो 40 से 45 तक कोई नहीं रोक सकता। और सेकंड पेपर में बात करें, अगर सेकंड पेपर आपको कठिन लगता है तो करीब 30 नंबर भी लाएंगे मिनिमम तो भी चलेगा, नहीं 25 लाइए तो भी चलेगा, लेकिन दोनों से मिलाकर आपको 70 से 75 तक लाना ही पड़ेगा, क्योंकि आप मैथ के Student हैं और मैथ के Student जहां पे पीछा पकड़ लेते हैं किसी भी चीज को तो वो करके दिखा लेते हैं। क्योंकि मैं भी एक मैथ का Student हूं और इसमें बीकॉम कर रहा हूं, तो बीकॉम में मैंने टॉप किया है क्योंकि मैं एक मैथ का Student हूं। तो आप भी मैथ के Student हैं तो बहुत कुछ कर सकते हैं। तो 70 से, से 75 तक आप पा सकते हैं, कह सकते हैं आराम से पा सकते हैं। यदि पा सकते हैं तो अभी बोलिए हाँ पा सकते हैं। अगर इसकी परसेंटेज निकाला जाए तो करीब 40 या 15% तक कहीं नहीं गया मैथ में निकाल सकते हैं। तो चलिए इसको मान लेते हैं 15% तक मान लेते हैं या 40 कुछ भी मान लेते हैं। अब आते हैं physics पे। नेक्स्ट जो 4 नंबर का सब्जेक्ट है physics की बात करते हैं। अब समझिए physics में क्या है। physics में सबसे पहले आपको बता दें तो 30 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है, जिसमें से मैक्सिमम या मिनिमम की बात करें तो 28 नंबर आपको प्रैक्टिकल मिलना ही मिलना है, किसी भी हालत में 28 नंबर मिल ही जाता है। अगर केमिस्ट्री की बात करें तो इसमें भी करीब 28 नंबर प्रैक्टिकल के मिल जाते हैं और इन दोनों से देखा जाए तो 56 नंबर बनते हैं या 55 ले लेते हैं, एक नंबर कम करके आप। तो अगर इसका परसेंटेज निकाला जाए तो 11% केवल प्रैक्टिकल से बन रहे हैं आपके, केवल प्रैक्टिकल से बन रहे हैं 11%। अभी आपने कोई भी सवाल नहीं लगाया है, ना ही physics का, ना ही केमिस्ट्री का, ना ही थ्योरी दिया है, ना ही कोई सवाल लगाया है, फिर भी आपके 11% बन गए। लेकिन अगर आप बात करें physics के थ्योरी की या न्यूमेरिकल की, इन दोनों की बात करें तो सबसे अधिक थ्योरी पूछता है, न्यूमेरिकल कम पूछता है। अगर आप न्यूमेरिकल लगाना नहीं जानते हैं तो आप थ्योरी पढ़ेंगे, न्यूमेरिकल लगाना जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, बहुत अच्छा है, उठा सकते हैं आप। तो आपको क्या करना है, इसमें फर्स्ट और सेकंड पूछता है क्वेश्चन, मतलब दो पेपर होते हैं। अब फर्स्ट में करीब 35 नंबर का क्वेश्चन होता है और इसमें भी 35 नंबर का क्वेश्चन होता है। देखा जाए तो फर्स्ट में या सेकंड में आपको मैक्सिमम 15 तो लाना ही पड़ेगा, क्योंकि ये बहुत कठिन नहीं है। 15 नंबर तक ला सकते हैं, या चाहे तो इसको 12 कर दीजिए, इसको 17 कर दीजिए। मतलब मैथ अगर फर्स्ट आपका तेज है तो बहुत अच्छी बात है, सेकंड कमजोर है तो उसमें कम लाइए, लेकिन फर्स्ट में अधिक लाइए। दोनों को कंबाइंड करके आपको 15 दूनी के 30, मतलब 30 से 35 नंबर तक आपको लाना ही पड़ेगा टोटल 70 नंबर में से। 30 से 35 नंबर तक आप ला सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि थ्योरी आप कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो साल भर से पढ़ रहे हैं, आपको क्वेश्चन बैंक दिया जा रहा है और वीडियोस भी बता रहे हैं, तो कहीं नहीं गया, आप आराम से पा सकते हैं। 30 से 35 नंबर तो कहीं नहीं गया है। अगर 30-35 नंबर देखा जाए, परसेंटेज बनाया जाए तो 6 परसेंटेज मान लेते हैं। किसके? केवल physics के। physics के हमने 6 परसेंटेज मान लिया। अब आते हैं केमिस्ट्री की। तो केमिस्ट्री की बात करते हैं। तो केमिस्ट्री में बात करते हैं तो केमिस्ट्री में भी फर्स्ट और सेकंड पेपर होता है और इसमें भी 35-35 नंबर के क्वेश्चन होते हैं और इसमें भी आपको वही प्रक्रिया करनी है जो आपने physics में किया था। मतलब आपको 15 नंबर लाने हैं। अगर 15 बहुत कमजोर है, मान लीजिए आप physics में बहुत कमजोर है, नहीं आपको याद होता है, नहीं समीकरण देने आता है, तो आप 10 नंबर लाइए, 12 नंबर लाइए, कोई बड़ी बात नहीं है, लेकिन आपको लाना ही पड़ेगा, कम से कम 10-12 नंबर से ऊपर लाइए, हम तो यही कहेंगे, क्योंकि आप इतने भी कमजोर नहीं है। यदि आगे पढ़ना चाहते हैं, जैसे बीएससी करना चाहेंगे, बीटेक करना चाहेंगे, पॉलिटेक्निक करना चाहेंगे, तो आपको केमिस्ट्री कमजोर मिल जाएगी, तो आपका पढ़ना बेकार है। इसलिए इतना तो लाइए ही मत, इससे ऊपर जाएंगे तो आपके लिए बेटर पड़ेगा। अब आते हैं सेकंड पेपर में। तो सेकंड पेपर में मैं वही कहूंगा कि 10 से 15 नंबर के बीच में लाएंगे तो भी चलेगा। ये दोनों हमने किसका बात किया, ये दोनों हमने मिनिमम की बात किया, ध्यान से समझिएगा, मिनिमम की बात कर रहा है। मैक्सिमम अगर बात करें तो आप मैक्सिमम तो ला सकते हैं, कुछ भी लाइए आपके ऊपर है। आप चाहे तो 35 में से 35 लाइए, किसी ने मने थोड़ी नहीं किया है कि आप 35 में 35 क्यों लाए, कोई नहीं बोलेगा, आप ला सकते हैं। तो इन दोनों को कंबाइंड करके अगर देखा जाए तो कम से कम 25 से 30 नंबर भी ला सकते हैं। मैं मिनिमम की बात कर रहा हूं, मैक्सिमम की बात नहीं कर रहा हूं, क्योंकि आपको मैथ, केमिस्ट्री और physics कमजोर है तब के लिए तो इतना ला दिए, और इतना का परसेंटेज देखा दो जो 5 या 6 परसेंटेज बन जाएंगे। चलिए अब सभी को काउंट करके बताते हैं कि कितना परसेंटेज बना।
तो हिंदी का हमने जो बात किया था करीब 14 परसेंट लगभग बताया था, प्लस इंग्लिश की बात किया था तो करीब 15 परसेंट या 40 परसेंट दोनों को ही एक मान लेते हैं। और मैथ की बात करें तो मैथ में हमने अभी बताया था आपको कितना तक पा सकते हैं, लगभग 70 से 75 नंबर पा सकते हैं। मतलब इसको 15 परसेंट तक तो कर ही सकते हैं क्योंकि आप एक मैथ के Student हैं। अब नेक्स्ट की बात करते हैं physics की। तो physics में कितना पा सकते हैं, physics और केमिस्ट्री, इन दोनों को पहले ध्यान से समझ लीजिए। तो इसमें physics और केमिस्ट्री दोनों की प्रैक्टिकल जो 11 परसेंट है दोनों का मिक्स करके था। उसके साथ साथ आपने जो थ्योरी और न्यूमेरिकल दिया था करीब 6 परसेंट सात परसेंट तक दे सकते हैं, क्योंकि उससे अधिक आप अगर कमजोर हैं तब की बात कर रहे हैं। तो मान लेते हैं छः छः परसेंट। अब सबको काउंट कर लेते हैं, छः छः बारह और ग्यारह, ये सब किसके हैं, ये physics केमिस्ट्री के सभी मिक्स हैं। अब इसको काउंट करते हैं टोटल तो कितना हो जाएगा, पंद्रह दूनी के तीस, इसको एक इसको दे देते हैं पंद्रह तिया के पैंतालीस, पैंतालीस दस पचपन, पचपन दस पैंसठ एक छाछठ। तो यहाँ पे हमने अभी देखा है सिक्सटी सिक्स परसेंट आ रहा है, लेकिन हमने कितना बताया, सेवेंटी परसेंट तक ला सकते हैं। मतलब चार परसेंटेज अभी घट रहे हैं। चार परसेंटेज का मतलब चार परसेंट बराबर बीस नंबर। तो बीस नंबर को कवर करने के लिए आपको एक सिंपल सा तरीका है, हिंदी इंग्लिश मैथ, इसमें आपको कवर करना पड़ेगा। अब देखते हैं कि इसमें आपको कौन सा सब्जेक्ट आपका तेज है। मैथ तेज है, हिंदी तेज है, इंग्लिश तेज है। जो तेज रहेगा उसको आपको कवर करना है ताकि आप 70 परसेंट आराम से पा सकें। लेकिन आप पढ़ने में तेज हैं तो इससे तो कोई बात नहीं, आप आराम से इसके बहुत ऊपर जा सकते हैं, 70, 75, 80 बहुत जा सकते हैं। चलिए यहाँ तक तो हो गया मैथ वालों के लिए। अब इसके आगे की वीडियो है बायो वालों के लिए कि बायो वाले कैसे ला पाएंगे। अब बायो के लिए समझा देते हैं। तो बायो वाले समझ लीजिए, बायो वाले हिंदी में करीब हमने बताया था 40 परसेंट तक ला सकते हैं या 15 परसेंट तक। इंग्लिश में भी वही चीज कर सकते हैं, चौदह पंद्रह परसेंट, चाहे इसको पंद्रह करिए चाहे इसको चौदह करिए, मतलब दोनों मिला के उनतीस या तीस कर लीजिए आप। किसमें, हिंदी इंग्लिश में इतना परसेंटेज। अब आते हैं physics केमिस्ट्री की। physics केमिस्ट्री भी मैंने अभी बता दिया है, physics और केमिस्ट्री तो छः छः बारह, बारह दस बाईस, मतलब क्या छः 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 और ग्यारह परसेंटेज प्रैक्टिकल के, छः छः बारह, बारह दस बाईस एक तेईस, तो तेईस चौबीस परसेंटेज आप physics केमिस्ट्री से उठा सकते हैं। अब इसको काउंट करते हैं तो देखिए उनतीस मान लेते हैं, उनतीस और ये तेईस कितना हो गया, तो 20 20 40, 40 10 50 दो बावन, तो बावन नंबर आपके आगे केवल फोर सब्जेक्ट के। अब लास्ट में बच जाते हैं आपके बायो। तो बायो में देखिए कैसे उठाएंगे। सबसे पहले बायो की बात करें तो बायो की आप 28 या 30 पूरा पा सकते हैं प्रैक्टिकल में, दोनों में से कोई पा सकते हैं। तो हम यहाँ पे मान लेते हैं इलेवन परसेंटेज केवल, इलेवन मतलब सॉरी पाँच, पाँच परसेंटेज, तभी ना पच्चीस नंबर, पाँच परसेंट मतलब पच्चीस नंबर या साढ़े पाँच, कुछ भी कर लीजिए अट्ठाईस नंबर के लिए। तो हम यहाँ पे पाँच परसेंट मान रहे हैं, तो पाँच परसेंट ये मिल गए। अब आते हैं आपके क्वेश्चन, फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर। तो फर्स्ट पेपर आपके पैंतीस नंबर के हैं और सेकंड पेपर भी पैंतीस पैंतीस नंबर के हैं। जीव विज्ञान में जंतु विज्ञान और वनस्पति विज्ञान दो हैं। तो अब देखिए इसमें क्या करना है। इसमें भी आपको दो चीजें देखनी है। पहली चीज है आपको फिगर पे ध्यान देना है कि जो फिगर बोला है उसका डायग्राम अच्छे से बना के उसको डिफाइन करना है, अच्छे से समझाना है कि वो क्या-क्या पूछ रहा है। तो इस तरह से आपके अगर देखे जाए तो इसमें करीब आपको 15 से 20 नंबर तक आपको उठा लेना है फर्स्ट पेपर में, और वही कंडीशन सेकंड पेपर में आपको करना है। तो अगर इतने इतने आप कर लेते हैं तो मान लेते हैं करीब 35 नंबर तक अगर आप उठाते हैं, 35 ये मिनिमम की बात कर रहे हैं, मिनिमम की हमेशा हम बात कर रहे हैं, मैक्सिमम तो आप कुछ भी उठाइए वो आपके ऊपर है। मिनिमम 35 नंबर अगर आप उठाते हैं तो करीब कह सकते हैं 35 इधर और 25 उधर, कितना हो गया आपका 60 नंबर। तो टोटल 100 में से 60 या 70 जो भी है आप इतना बायो में उठाइए, तो इससे आपके कितने परसेंटेज बनेंगे, 13 से 14 परसेंटेज इसके बन जाएंगे। और पहले से कितने हमने परसेंटेज बताया था, 52 परसेंटेज, तो 52 प्लस इधर ले लेते हैं 30 परसेंट या 40 परसेंट कुछ भी मान लेते हैं, तो टोटल कर लेते हैं तीन दो पाँच, ये हो गया पाँच एक छः, सिक्सटी फाइव। तो यही चीज इसमें भी आ गया, लगभग जो मैथ वालों के लिए बताया उतना इतने, तो आपको इतना नंबर तो आ गया, लेकिन 70 लाने के लिए आपको हिंदी इंग्लिश में मेहनत करना पड़ेगा और एक बायो में, इन तीनों में आपको मेहनत करके 70 तक पहुंचा देना है। अगर आप कमजोर हैं पढ़ने में तब, अगर पढ़ने में तेज है तो कोई बात नहीं, आप बढ़ सकते हैं। यदि वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर लें, और भी लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए जो आपको आपके बोर्ड परीक्षा में हेल्पफुल हो सकता है। Thanks for watching my videos.